हेलो दोस्तों, आज हम ऑटो सेक्टर्स के तीन स्टॉक्स को कंपेयर करेंगे कि आपको किस चार्ट में मौका मिल सकता है आने वाले टाइम में और कहां पे आपको दूरी बना के रखनी चाहिए। और ये पूरा का पूरा एनालिसिस होगा supply और demand के बेसिस पे, तो ध्यान से वीडियो को देखना, शायद आप कोई गलत स्टेप लेने से बच जाओ। वीडियो लर्निंग पर्पस से है, कोई भी डिसीजन लेने से पहले अपने financial Advisor से जरूर डिस्कस करना। नए हो चैनल पे लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, टेलीग्राम पे आप ज्वाइन कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे फॉलो। Let's start. 2020 से लेके अभी तक मारुति ने दिया है 242% का रिटर्न, टाटा मोटर्स ने दिया है 1745% का रिटर्न, अशोक लीलैंड ने दिया है 672% का रिटर्न। अभी इस टाइम पे आपको अगर कोई बोले कि इन तीनों शेयर में से कोई शेयर चूज करना होगा तो आप किसके साथ जाएंगे, एक तो आप कमेंट करना, प्लस मैं अपना व्यू आपको बताता हूं कि कहां पे अपॉर्चुनिटी बन सकती है और कहां पे प्लान करना चाहिए। अब गाइस जो मारुति है वो करता है स्मॉल सेगमेंट में, लग्जरी सेगमेंट में, या आपके लिए फोर व्हीलर गाड़ीज बना रहा है, उस सेगमेंट में इसकी डोमिनेशंस है। इंडियन रोड कंडीशन के हिसाब से बहुत अच्छा काम करती हैं और मिडिल क्लास आदमी के लिए एक पॉकेट फ्रेंडली गाड़ी प्रोवाइड करती हैं। 2020 से पहले ये स्टॉक ट्रेड कर रहा था, हाई लगा था इसका 9900 के आसपास का 2017-18 में, और उसके बाद में कोविड आता है, इसका लो लगा 4200 के आसपास और अभी ट्रेड कर रहा है 12,726 के आसपास और 13,000 का हाई लगा चुका है। 2018 से जो इस सेगमेंट में फंसे हुए थे उनको कितना रिटर्न मिला, तो उनको यहां से रिटर्न देखने को मिला है ऑलमोस्ट, मान लिया कि आपने टॉप से बाई किया हुआ है तो आपको ऑलमोस्ट 38-9% का रिटर्न मिला। कितने साल में? 6 से 7 साल में। आज की डेट में तो लोगों को लग रहा हो कि ये 13,000 चला गया, 14,000 चला गया, बट इस रैली को लेने के लिए मार्केट ने 6 साल लिए हैं अभी। अब आती है बारी टाटा मोटर्स की। लॉकडाउन से पहले ये ट्रेड का हाई लगा था 2017-18 में ऑलमोस्ट 600 के आसपास। 2020 में लो कितना लगा? 75 रुपीस के आसपास, और अभी ट्रेड कर रहा है 1096 के आसपास। इसमें आपको रिटर्न देखने को कितना मिला? ऑलमोस्ट 1745 2020 से। अब ये तो हुआ रिटर्न उनके लिए जिन्होंने 2020 के बाद में एक इन्वेस्ट किया है, बट जो स्टॉक में 2016 के आसपास से फंसे हुए थे उनको कितना रिटर्न दिया? उनको रिटर्न दिया 2016 के बाद में, यानी कि ऑलमोस्ट 8 साल के बाद में रिटर्न देखने को मिला 105%।
कितने टाइम के बाद में? 7 से 8 साल के बाद में। यहां पे 6 साल के बाद में 38%। मैं क्यों समझा रहा हूं, मैं इसके ऊपर बात करते हैं। अभी आपके लिए अशोक लीलैंड ने लास्ट हाई कितना लगा था इसका? 159 का 2018 में। 2018 के बाद में इसने अभी कितना रिटर्न दिया आपको? ऑलमोस्ट 59% का। लॉकडाउन के बाद में इन्वेस्ट करते हो तो ठीक है, आपको 672% का रिटर्न दिया है। सो अब देख लेते हैं कि इनमें से कौन सा बेस्ट रहेगा फ्यूचर के लिए, किसमें ज्यादा पोटेंशियल रहेगा। और लॉन्ग टर्म के लिए फ्यूचरिस्टिक स्टॉक जिसमें और पोटेंशियल है, मारुति में अभी अपसाइड के लिए और पोटेंशियल बन सकती है आने वाले टाइम में। अभी जहां से बाजार ने ब्रेकआउट दिया है और 6 साल जिस जोन में मार्केट कंसोलिडेट करी है, अगर आप इसको काउंट करोगे तो आपको ऑलमोस्ट उतनी ही रैली अपसाइड के लिए आई है जहां से इसने डिस्काउंट लिया है, राइट। अगर आप यहां से चेक करोगे तो 35,600 का रैली आनी चाहिए और सेम इसी एरिया के आसपास से बाजार ने रिजेक्शन ली और आपको देखने को मिलेगा कि 2 दिनों के अंदर अंदर बाजार ने 6 से 7% का फॉल दिखा दिया है। ये स्टॉक आज और कल बाई करने के लिए नहीं है, बट हाँ, हॉल्ट एरिया और रिवर्सल का पॉइंट इसका बनता है 10,000 के आसपास। जब भी मिलेगा तो हो सकता है अपसाइड के लिए फिर से पोटेंशियल शुरू हो और अप मूव में जाए। और रही बात टाटा मोटर्स की, टाटा मोटर्स में सबसे ज्यादा डोमिनेशन हैवी कमर्शियल व्हीकल्स में। 2016-17 के बाद में फॉल का रीजन क्या था? फॉल का रीजन था इंडिका, इसके ऊपर एक टैग लगा हुआ था कि ये सिर्फ और सिर्फ कमर्शियल व्हीकल बनाता है। इंडिका एक गाड़ी थी या इंडिगो गाड़ी थी जो सिर्फ टैक्सी में चलती थी, और उस सेगमेंट के फ्लॉप होने के बाद में मार्केट में कंटिन्यू डिप आ रहा था। स्टिल 2018 तक फॉल सिनेरियो बना हुआ था इसमें। 2020 में तो वर्स्ट केस आया, उसके बाद में तो रिकवर हुआ, बाद की बात है। अब इसने लग्जरी सेगमेंट में भी अपना होल्ड बनाना शुरू किया है, बट इसका मेन बिजनेस क्या है? हैवी कमर्शियल व्हीकल्स का। सो गाइस, टाटा मोटर्स में अभी लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपने आसपास जो भी ट्रांसपोर्ट एरिया हो वहां पे जाना, वहां पे जाके ये चेक करना कि टाटा की हैवी व्हीकल्स, जैसे मान लिया कि ट्रक्स हैं 6 टायर, 10 टायर, 12 टायर वाले, वो कितने सेल हो रहे हैं as compare to Ashok Leyland या फिर अदर कंपनी लाइक आइशर वगैरह, इनकी आप बात कर सकते हो। तो आपको देखने को मिलेगा कि बाजार में टाटा मोटर्स के ट्रक से लोगों का इंटरेस्ट कम हो रहा है। आपको as compare to Tata Motors Ashok Leyland की ट्रक्स मार्केट में देखने को मिलेंगे और साथ में ही डिफेंस सेक्टर को ये supply देता है हैवी व्हीकल्स। ये stock as compare to Tata Motors ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। ये मैं सिर्फ एक कंपैरिजन कर रहा था कि टाटा मोटर्स में बहुत सारे लोगों का इंटरेस्ट होता है कि ये भी मारुति बन सकता है कल को, तो मारुति बनने से पहले बाजार में उस प्रोडक्ट की कितनी demand है और क्या वो परफॉर्म कर रहा है मार्केट में, उसके बिहाफ पे ही आप प्लान कर सकते हो। सो फिलहाल टाटा मोटर्स के सेगमेंट में लोगों का इंटरेस्ट कम आ रहा है, अगर आप थोड़ा सर्वे करोगे। और अशोक लीलैंड में फ्यूचर में पोटेंशियल बनती है। अब ये कहां से भागेगा रिटेस्ट के लिए, 180 के आसपास आता है या 200 के आसपास आता है, ये बात की बात है, बट पोटेंशियल है अशोक लीलैंड में और मारुति में अच्छी खासी फ्यूचर के लिए। टाटा मोटर्स जो है अभी मेरे को लगता है कि ओवरबॉट कंडीशन में गया हुआ है। हो सकता है कि आपको आने वाले टाइम में ये स्टॉक 700 750 के आसपास मिले, फिर वहां से रैली शुरू करे। फ्यूचरिस्टिक प्लान है। अगर 20 साल बाद की बात करो तो हो सकता है ये भी 15,000 चला जाए, मारुति 2 लाख चला जाए, अशोक लीलैंड 15,000 चला जाए, we never know. ये supply और demand के बेसिस पे, मार्केट के स्ट्रक्चर के हिसाब से, वैल्यूएशन के हिसाब से कौन सा स्टॉक सही लगता है आप कमेंट में बता सकते हो। गाइज नए हो चैनल पे लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो। Thank you so much for watching, bye bye, take care.